के एवरिवान गुड मॉर्निंग राधी राधी आप सभी को कैसे आप सभी आई होग कि आप लोग अच्छे होंगे तो दो दिन से मैंने कोई वीडियो सूट नहीं किया चलिए हम सफर करकर के बहुत जादा ही ठक गये थे तो अभी हम चंदी गड़ी के लिए निकले हैं तो म सिम्ला से निकले थे तो महाँ पर बहुत बारिशूती मौसम भी आप लोग देखी सकते हैं कितना सुहाना मौसम है हमारे लड़ू को पाल ने बहुत इंज्वाई किया सिम्ला में भी तो मैंने सोचा कि चलो थोड़ी सी वीडियो क्लिप सूट कर देती हूं तो यहां पर मै 3,000 का पढ़ा था 3 दिन का 9,000 पढ़ गया था तो ऐसी मिल रहा था कोई सस्ता यहां पर था ही ने होटल बहुत महँगे अज़ा थे यहां पर सभी नॉर्मल से नॉर्मल होटल भी धाई से 3,000 का ही था तो यही लेना पढ़ा क्योंकि हम 4 लोग थे तो single bed पे तो possible नहीं था तो इसलिए हमें double bed का ही room लेना था तो वो room काफी बड़ा था और काफी need and clean था यह सब हमने सब मिल के चारों ने गंद मच आई है क्योंकि तीन दिन से हम इसी room में हैं तो थोड़ा बहुत गंदा तो हो जाता है यह बाहर का विव था और हमें चाहिए था पीछे का पूरा पहाड़ी पहाड़ दीखता था तो उसके बाद जो वीडियो क्लिप बची थी जूकी तो मैंने सुचा कि चलो शेयर कर देती हूं तो यहां पे निशू इस वाले में बहुत डर गया था डर रहा था थोड़ा किसी किसी गेम में डर रहा था तो बहुत सारे gaming की Video वगर्वें हो पाई को कि जब हम इंजुआय करने के लिए घाते हैं तो हम और कर सकते हैं और पॉसिबल भी नहीं होता है या तो हमility कर सकते हैं या तो फिर Video viu कृप सूट कर सकते हैं कुछ वीडियो तो मेरे हजबन नहीं सूट किया है मैंने तो सूट भी नहीं किया है क्योंकि इसमें फोन अलाव ही नहीं था लेके जाना क्योंकि जटके वगरा लगते तो फोन जो है खाई से नीचे गिर जाता तो कुछ में तो फोन विल्कुल भी अलाव ही यह अगर आप पैकेज लेते हो तो आपको benefit है कि पैकेज में आपको बहुत सारे जूले वगर्ण मिल जाते हैं जूलने के लिए और अगर आप जूला वगर्ण नहीं जूलना चाहते हो से view को enjoy करना चाहते हो तो आपको 500 पर पर संट टिकट यहां पर है तो मैंने आपको के अंदर ही हमारा बहुत जादा पैसा लग गया जितना हमने तीन दिन में सिमला में पैसे नहीं खर्चा किया उतना एक दिन में हमारे जू के अंदर पैसा चला गया तो अगर आप लोग इन सब चीजों को enjoy करना चाहते हो ऐसी जगह पर तो आप लोग विजिट कर सकते हो क काफी अच्छा experience था हम लोगों का और अच्छा लग रहा था पहाड़ों में जूला वगरा काफी अच्छा लग रहा था उसके बाद next day morning में हम जो है निकल गए थे बस अड़े के लिए तो थोड़ा सा वीडियो सूट कर लिया था मैंने तो अब हम बस अड़े जा रहे हैं अच्छी हम दिन भर थोड़ा सा चंदीगर बिताएंगे क्योंकि चंदीगर में मुझे एक हजबन को पार्क दिखाना है जो की आटन ग्राफ्ट से बना हुआ है बहुत सुंदर है वहाँ पे काच की चूडियों का पत्थर की टाइस का बहुत सारे स्टेच्यू बने हुए बहुत सुंदर लगता है उसके बाद चंदीगर से दिली का रास्ता जादा था नहीं तो इसलिए हमने दिन भर चंदीगर में बिताया और रात को बस पकड़ी फिस सुबा हम देली पहुच गये थे तो हमारा तीन-चार दिन का ट्रिपता लेकिन बहुत इंज्वाई किया यहाम में मनाली में तो मनाली में क्या होता था कि हमें लेना पड़ता था और बहुत ज्यादा हर्बर तरबर होती थी सुबा आट बजे नास्ता करना ही करना है ने तो 8 बज़े बाद आपको नास्ता नहीं मिलता था फिर 9 बज़े गाड़ी लग जाती थी जहां पर जाना है उसके लिए होटल की तरफ से ही गाड़ी होती थी इस बार हमने सब कुछ खुछ से बुक किया था तो बहुत जादा बेनिफिट था और काफी मतलब ऐसा नहीं था इस बार की हरबर तरबर में हमें कहीं जाना है कुछ करना है फटाक से उठो फटाक से ये करो तो बहुत रिलैक्सिंग था बहुत मतलब सच में मतलब मन को दिल को और सरीर को शानती मिली, सरीर में बिल्कुल भी ठकावट नहीं हुई, हमने इतनी चड़ाईया करी, यहाँ पे इतनी सीड़ाईया चड़ी, क्योंकि यहाँ पे हर जगह सिर्फ ज़्यादा था, चड़ाईयों पे ही सब कुछ है, नीचे कुछ थाई नहीं, मतलब बिना चड़ाई किये, बिना सीड़ाईया चड़े, बिना स्लाइडर वाली सीड़ाईया चड़े, कुछ था ही नहीं, तो लेकिन सची बता रही हूँ कि बिल्कुल भी सरीर को ठकावट नहीं हुआ, बहुत रिलक्स से हम लोग आए, और बहुत आराम से बस मिल गई, कुछ भी ऐसा नहीं था, जै इस मोमेंट को इंजॉय कर पाए, फैमली के साथ एक छोटी सी ट्रिप, बच्चों की छुटिया पड़ गई है, तो फैमली के साथ एक छोटा सा ट्रिप तो बनता ही था, बहुत टाइम हो गया था, मैं कहीं गई भी नहीं थी, और हर साल हम कहीं नहीं जाते ही है, जब गोवा में गर्मी है, पता नहीं कैसा महा पे वैदर होगा, कैसा नहीं होगा, इसलिए तो गोवा नहीं जा पाए, तो फिर हमने सिमला का ही ट्रिप चुना था, और बहुत सच बता रही हूं गाईज, मन को ना, सिर्फ दो चार दिन के ट्रिप मैंन को बहुत शान्ती मिली, बहुत अच्छा लगा, उस दिन मैं बोली रही थी कि मन कर रहा कहीं चली जाओ, तो मेरा माइंड भी न गईज ऐसा ही है, जब मेरा दिमाग सनकता है न तो मैं कहीं न कहीं चली ही जाती हूं, आप सबको पता है कि मेरे दिमाग का कुछ पता ही नहीं होता, मैं दिमाग से थ पटाफ़ट शॉपिंग करी बस यह दा कि जाना है और पहली बार मुझे यहां पर यह जंपिंग वाली वीडियो में डर लगा कोई वीडियो सूट नहीं हो पाया क्योंकि हाथसा ही कुछ यहां पर ऐसा हो गया मेरे साथ कि मैं बिलकुल खाई में जाने वाली थी मैं बहुत बाप यहां पर देख सकते हैं जहां पर चार लीडिज मतब दो लीडिज और बैठाया था क्योंकि बैलेंस भी करना होता है ना जूले को क्योंकि पहाड़ों में है और साइड में पूरा का पूरा खाई है बाप रे बाप इतनी डरावनी जगह पे ऐसा नजारा मैंने कभी जिन्दगी में सोचा भी नहीं था कि ऐसे डरावनी जगह पे भी यह वाला एक्सपीरियंस मेरा कभी होगा लेकिन कुछ भी कहलो गाई बहुत मज़ेदार एक्सपीरियंस था यह वेकेसन तो मैं सच में सालों साल नहीं भूल पाऊंगी बहुत अच्छा वेकेसन था मेरा तो फर्स टाइम क्योंकि सब कुछ रिलेक्सिंग के साथ था सांती से था कोई हरबर तरबर भाग दोड़ नहीं यहां जाना है वहां जाना हमारे गाड़ी वाले भी इतने मतलब यहां के लोग बहुत शांती पूरवक हैं नो लड़ाई जगड़ा नो कुछ भी हो जाता थ आपको मतलब पलट के जवाब भी नहीं देते कि हाँ आपने ऐसा क्यों बोला नहीं तो पिछले दो बार मेरा मनाली में कुछ लोगों से जगड़ा भी हो गया था मतलब गाड़ियों में वह अपनी अपनी चला रहे थे क्योंकि एक ही गाड़ी में चार-चार लोगों को ब अरम दिमाग क्यों कुछ भी ऐसा होता है ना तो मेरा जगड़ा होई जाता है लेकिन बहुत मज़ा था कुछ भी को अगर आप ध्यान से देखोगे तो साइड में आपको पहाड और खाई दीख रहा होगा अगर यह थोड़ा सा और पीछे जाए ना तो मतलब हार्ट भी त को अ लेकिन गाइज मैं एक ही अडवाइस दूगी कि अगर आप जिन्दगी में एक वर सिम्वला जरूर जाना सिम्वला के जो देखने लाइक कुछ भी नहीं है मैं सची बतारी हुग सिम्वला में दो दीन तीन दिन से ज़्यादा ट्रिप का कुछ है भी नहीं लेकिन पर जो एडवेंचर वगरा होते हैं जो यह सारी चीज़ों होती है इन में आपके बहुत पैसे लगने वाले हैं तो अगर जाए तो आप इन सब चीजों को जरूर विजीट करें क्योंकि आपके लिए बहुत यादगार पल बन सकते हैं तो यह तो मेरा बहुत बहुत अच्छ कर रहे होंगे मेरी वीडियो को देखके यह वाला तो पल ओ माइगोड मेरे हस्बंड ने नीचे से सूट किया था कितना उच्छाई पर हम लोग हैं सो सकते उपर बादल नीचे खाई साइड में पहाड़ी पहाड क्या हाला थी हम लोगों की बता नहीं सकती फिर हम जब सब्सक्राइब को दिखा देती हुसाम कर फिर नेक्स्ट टेए ओ माइग जो था ना बहुत अमेजिंग था मैं आपको यह एक्सपीरियंस ना मतलब बता नहीं सकती हूं बिलकुल आपके हाथ से दो इंची के दूरी का रास्ता और घोड़ा आपको उपर से नीची खाई में कभी पहाडों पे कभी जंगलों में मतलब ऐसे ऐसे छोटी छोटी रास्ते ना जिस पे आपको यह लगेगा कि नहीं अब घोड़ा आपका गिरने वाला अब आपका गोड़ा साइड में चला जाएगा अब घोड़ा आपको कहां लेकर जाएगा मतलब उसी पल एक गोड़े इतने ट्रेंड होते हैं ना कि मतलब यह वाला तो जो राइट थी ना गाइस मैं आप लोगों को मतलब अपने मुझे क्या एक्स्प्लेइन करूं जो उस समय जो मैंने फील किया ना जो मेरी फैल किया जो मेरे बच्चों ने फील किया ना उस डर को उसके बाद जो खुशी थी ना उसको पूरा करने का बस वह एक्स्प्लेइन नहीं कर सकती हूं लेकिन जब यह था कि पूरा हो गया तब जान में जानाई कि हां हो गया क्योंकि वह तो मतलब जानवर यह ना सकती अभी तुमारा घोड़ा नीचे आ गया सड़क पर क्योंकि हम वापस आ रहे थे तब मैंने थोड़ी सी वीडियो क्लिफ सूट किया था लेकिन बहुत डराऊना मोमेंट था सूट करना पॉसिबल ही नहीं था जिस रास्ते पर हम गय थे यह नीचे आ चुके हैं क्योंक यह आपको दिखाऊंगी रास्ते कि आप सोचोगे गाइस की आप एक बार को मतलब इस वाले राइड को करने से डर जाओगे अब देखना यह यह रास्ता था और आगे जाके इससे भी पतला रास्ता हो जाएगा दोनों तरफ आपको खाई दिखेगी और दिवाना नो सीड बनाई है चल चल के यहां पर और उसी के ऊपर ऊपर घोड़े चल रहे हैं अभी आपको सपाट रास्ता दिख रहा ना लेकिन आगे जाके कोई सपाट रास्ता नहीं था मैं तो यह सोच के हरां थी कि मेरे बेटे ने कैसे इस राइड को किया और बहुत अच्छा एक्सपीर नहीं थी कोई रास्ता नहीं था इन घोड़ों नहीं विचारों ने रास्ता बनाया है अपने चलने के लिए और इतने ट्रेंड यह घोड़े होते हैं ना मतलब क्या बोलू बहुत गजब का एक्सपीरियंस था यह देखे मेरे हजबन ना मेरे बेटे ने बहुत अच्छे वीडियो क्लिप बनाये मैंने मैं डर के मारे नहीं बना पाई थी I hope you like this video guys thank you for watching